Good morning students. Today date is ten September and day is Thursday. बेटा आपका हिंदी फर्स्ट कवर कंप्लीट हो चुका है। चैप्टर सेवन तक आपका मिड टर्म में आता है, वहाँ पर आप लिख लेंगे portion complete P dot C. ठीक है, हिंदी फर्स्ट में आप पोर्शन कंप्लीट मेंशन करेंगे और आज आप अपनी हिंदी सेकंड की बुक ओपन करेंगे पेज नंबर फाइव पर। डेट मेंशन करेंगे, chapter number one, chapter name is भाषा, और यहाँ पर लिखेंगे आप प्रीमी टर्म। ठीक है बेटा, आपका हिंदी सेकंड में स्टार्टिंग से ही बुक वर्क फील नहीं हुआ है, सो अब हम अपने हिंदी सेकंड की बुक पढ़ेंगे। चलिए फर्स्टली हम क्या करते हैं, चैप्टर को रीड करते हैं। चैप्टर का नेम मैंने आपको बताया क्या है, भाषा। ठीक है, चलिए जो फर्स्ट लाइन है, अगर मगर डगर पहुँचे हम भाषा के घर, ये एक लाइन बनाई है इसमें। आगे है, देखो बच्चों इस चित्र में क्या हो रहा है। ये जो चित्र है इसमें क्या हो रहा है ये आपको देखना है। ये लोग क्या बातचीत कर रहे हैं, जो इस चित्र में आपको दिखाई दे रहे हैं ये क्या बातचीत कर रहे हैं। एक बच्ची है वो अपने पापा के पास आती है, पापा पापा मैं दौड़ में प्रथम आई, देखिए वो फर्स्ट आती है और वो अपने पापा को बताती है कि मैं अपनी दौड़ में फर्स्ट आई हूँ। पापा कहते हैं वाह शाबाश, यह तो बहुत अच्छी बात है। ये कैसे बातें कर रहे हैं बेटा, बोलकर। ठीक है बच्चों, इस चित्र में बेटी अपने पिता को बोलकर अपने मन की बात समझा रही है और पिता उसकी बात सुनकर समझ रहे हैं। बेटी इस बारे में अपने दादाजी को भी बताना, वे बहुत खुश होंगे। पापा जो कहते हैं, कहते हैं कि अपने दादाजी को भी बताना, वे भी बहुत खुश होंगे। और बेटी कहती है जी पापा। बेटा ये जो इसमें बातें हो रही है इससे आप क्या समझ रहे हैं, जैसे कि आपके चैप्टर का नेम है भाषा, ठीक है, यानी कि ये कैसी भाषा है, ये है हमारी मौखिक भाषा, जो हम एक दूसरे को बोलकर अपनी मन की बात को समझाते हैं उसको हम क्या कहते हैं, मौखिक भाषा कहते हैं। ओके स्टूडेंट्स, चलिए turn your page, next page is page number six, let's read. इसी तरह पिता भी अपनी बात बोलकर प्रकट कर रहे हैं और बेटी सुनकर बात को समझ रही है। इसी प्रकार जो है पिता भी अपनी बातों को कह रहे हैं और बेटी उसको समझ रही है। ये क्या है, मौखिक भाषा है। ये दोनों उदाहरण मुख से बोली जाने वाली मौखिक भाषा का रूप दर्शा रहे हैं। ये जो दोनों उदाहरण है क्या दर्शा रहे हैं, मौखिक भाषा का उदाहरण। ठीक है, नेक्स्ट, पोती लिखकर अपने मन की बात दादाजी को बता रही है। अब जो वो लड़की है वो अपने दादाजी को कैसे बता रही है? लिखकर, एक पत्र पर लिखती है, ठीक है, पेपर पे लिखती है और दादाजी के पास जाती है। दादाजी पढ़कर अपनी पोती के मन की बात समझ रहे हैं। दादाजी ने उस लेटर को पढ़ा और समझ गए। ऊपर दिए गए चित्र में लिखे जाने वाले लिखित रूप को दर्शा रहे हैं। जो ऊपर चित्र में भाषा दिखाई गई है आपको, उसमें लिखकर जो लड़की है वो बता रही है, सो वो क्या है आपकी लिखित भाषा है, ठीक है बेटा। यानी हम बोलकर या लिखकर अपने मन की बात दूसरों तक पहुंचाते हैं और दूसरे उसे सुनकर या पढ़कर जानते समझते हैं। ये देखो, ये बोल रहा है तो बोलकर, लिखकर, सुनकर, पढ़कर। इसमें आप क्या समझे बेटा? जैसे कि मैंने आपको बताया है कि अगर हम लिखकर कोई बात अपनी मन की बात समझाते हैं तो लिखित भाषा होती है, बोलकर अगर कोई बात समझाते हैं तो मौखिक भाषा। Turn your page, page number seven. बोलना, सुनना, लिखना और पढ़ना, ये भाषा के चार कौशल हैं। भाषा के कितने कौशल हैं? चार कौशल हैं। भाषा वह साधन है जिसके द्वारा हम अपने मन की बात दूसरों तक पहुंचाते हैं और दूसरों के मन की बात को समझते हैं। भाषा क्या है बेटा? भाषा वह साधन है जिसके द्वारा हम अपने मन की बात दूसरों को समझाते हैं और दूसरों की बात को समझते हैं। प्यारे बच्चों, इस संसार में सभी प्राणियों, जीव जंतुओं के लिए अपनी अपनी भाषाएँ व बोलियाँ बनी हुई हैं। यदि मानव की एक भाषा है तो जीव जंतुओं की भी अपनी कुछ बोलियाँ हैं जिन्हें वे ही आपस में समझ सकते हैं। देखो, हर एक जीव जंतु, पक्षी हो या पशु हो, सबकी अपनी अलग अलग भाषा होती है, अलग अलग बोली होती है और उस भाषा को वे खुद से ही समझ सकते हैं। ठीक है, देखो यहाँ क्या हो रहा है। ये देखो, टाई टाई, ठीक है, ये कौन कर रहा है? टाई टाई कौन करता है? ये जो तोता है ये टाई टाई करता है, ठीक है। अब टर्टर कौन कर रहा है? मेंढक। क्वैक क्वैक कौन कर रहा है? ये ये बत्तख कर रही है यहाँ पर, ठीक है। और काव काव कौवा कर रहा है, ठीक है। अब भो भो देखो किसका एरो की बन रहा है, ये कुत्ता है। मैं मैं कौन कर रही है? ये बकरी। म्याऊं म्याऊं बिल्ली, ठीक है। और चिंघाड़ना कौन चिंघाड़ता है? हाथी, ठीक है बेटा। टर्न your page. ये सभी पशु पक्षी अलग अलग आवाज़ें निकालकर अपनी मन की बात प्रकट कर रहे हैं। देखो सभी की अलग अलग आवाज़ें हैं ना, तो इसलिए ये अपने मन की बात अपनी ही भाषा में कर रहे हैं। नेक्स्ट पेज is, पेज नंबर एट, कुछ पशु पक्षियों की बोलियाँ जानें। कोयल कूकती है, पपीहा पीहू पीहू करता है, मक्खियाँ भिनभिनाती हैं, कबूतर क्या करता है, गुटरगू करता है, मुर्गा कुकड़ूकू करता है, चीता गुर्राता है। टर्न your page. घोड़ा हिनहिनाता है, शेर दहाड़ता है, बंदर किलकिलाता है, गायें रंभाती है, गधा रेंकता है। ठीक है, ये आपकी कुछ भाषाएँ हैं जो जानवर आपस में बोलते हैं। ठीक है, टर्न your page. यहाँ पर आता है बेटा आपका बुक वर्क। यहाँ पर कुछ बातें दी हुई हैं, हमको भी, हम इनको भी रीड करेंगे। मन की बात को दूसरों तक पहुँचाना और दूसरों के मन की बात को समझना भाषा के द्वारा ही होता है। ठीक है, सेकंड है, भाषा के दो रूप होते हैं, मौखिक और लिखित। थर्ड, संसार में सभी प्राणियों एवं जीव जंतुओं के लिए भाषा और बोलियां बनी हैं। अब आप बुक वर्क फील करेंगे। भाषा के दो कौशलों के नाम लिखिए। देखिए, आपने चैप्टर में रीड किया होगा कि उसमें चार कौशल बताए गए हैं, आपको उनमें से दो लिखने हैं। दो यहाँ पर जो दो ऑलरेडी लिखे हुए हैं, दो आपको खुद लिखने हैं। जैसे कि सुनना आपका क्या है, मौखिक भाषा, पढ़ना लिखित भाषा। ये देखो आपको यहाँ पर दो कौशल दिए हुए हैं, आपको उनके नाम लिखने हैं। ठीक है बेटा। सेकंड है, निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दीजिए। ये आपको कॉपी में करा चुके हैं। प्रश्न ख, भाषा के दोनों रूपों का एक एक चित्र दिया गया है, उन्हें देखकर दो दो चित्र बनाइए। बेटा आप चित्र नहीं बना सकते या आप अगर हो सके आपके पास पुरानी बुक हो उसमें से कलेक्ट कर लें, अगर वो भी नहीं है तो आप नेम लिख लीजिए जैसे मैंने लिखे हैं। देखिए ये तो रेडियो हो गया मौखिक भाषा का रूप, फिर टेलीफोन होता है, फिर होता है आपका माइक्रोफोन, उसको हिंदी में कहते हैं हम ध्वनिग्राही। ठीक है, माइक्रोफोन इंग्लिश वर्ड है, उसका हिंदी वर्ड ध्वनिग्राही है। अगर मैं ध्वनिग्राही लिखती शायद आपको समझ ना आता, इसलिए मैंने माइक्रोफोन साथ में लिखा है। माइक्रोफोन मीन्स जैसे माइक होता है, आप स्कूल में भी बोलते हैं ना माइक में, वो वाला। ठीक है, सेकंड लिखित रूप आपकी नोटबुक हो गई। पत्र, श्यामपट, श्यामपट मीन्स ब्लैक बोर्ड जिस पर हम स्कूल में पढ़ते हैं, टीचर्स आपको पढ़ाती है। नेक्स्ट है आपका मैचिंग। बेटे यहाँ पर कुछ देखो, ये पशु हैं, पशु पशु पक्षी हैं, ठीक है। उसमें हमें उनकी जो साउंड है, आवाज़ है, बोली है, उसमें हमें मैचिंग करनी है। आप ये एरो की नहीं करेंगे, आप ओनली नंबरिंग करेंगे, वरना बुक गंदी कर देंगे आप। आप ओनली क्या करेंगे, नंबरिंग करेंगे ये वाली। अगर आप अच्छे से स्केल से कर सकते हैं तभी आप मैचिंग करेंगे, अदरवाइज़ आप नंबरिंग ही करेंगे, ठीक है। चलिए, ये क्या है? बिल्ली, ठीक है। बिल्ली कैसे बोलती है? म्याऊं म्याऊं। ये क्या है आपका? घोड़ा है। ये क्या कैसे बोलता है? हिनहिनाता है। ये आपका कौवा है, ये काव काव करता है। मेंढक टर टर करता है। जो बकरी है वो क्या करती है? मैं मैं करती है। और जो कुत्ता है वो क्या करता है? भो भो करता है, ठीक है बेटा। यहाँ पर आपका जो हिंदी सेकंड का फर्स्ट चैप्टर है वो कंप्लीट होता है। इसका बुक वर्क आप अच्छे से फील करेंगे और इसको अच्छे से रीड भी करेंगे। Okay students, thank you and have.